नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरे चैनल में। आज चलेंगे आप लोगों को चार्जर के बारे में जानकारी देंगे पूरा, और lead acid और Lithium आयन सस्ता में चार्जर है, दोनों चार्ज कर सकते हैं। तो एक एक करके सारे चीज़ें दिखाएँगे, सारे चार्जर दिखाएँगे और उसके डिटेल में बताएँगे, और जहाँ तक हो सकेगा इसका प्राइस भी इसके साथ साथ बता देंगे। तो चलिए एक एक करके स्टार्टिंग में 24 वोल्ट का चार्जर दिखाते हैं। 24 वोल्ट का चार्जर 3 एम्पियर और 4 एम्पियर में आ गया है। आप लोग 24 वोल्ट के चार्जर जो लोग तलाशते हैं, आप लोगों के लिए चार्जर आ गया है, तो आप लोग आप इसको देख सकते हैं। तो चलिए आगे केवल चार्जर दिखाएँगे, उसके बारे में डिटेल बताएँगे और प्राइस भी। तो चलिए आगे वीडियो देखते रहिए, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन रखिएगा, इसलिए कि कोशिश करेंगे बहुत जल्दी जल्दी वीडियो लाने के लिए, अलग अलग आइटम दिखाने के लिए। कल हो सकेगा तो छोटा छोटा आइटम का, छोटा छोटा आइटम जैसे इलेक्ट्रिक साइकिल का, इलेक्ट्रिक रिक्शा का छोटा छोटा जो आइटम होता है जो ख़राब होने के बाद काफ़ी मुश्किल होता है, तो वो सब के बारे में आप लोगों के लिए एक वीडियो लाएंगे, तो उसको भी देखिएगा, अच्छा लगेगा। तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करेंगे, अब दिखाते हैं चार्जर। तो दोस्तों देख सकते हैं ये आप लोगों के सामने एफ I R brand का ये चार्जर है, 24 वोल्ट में है, और यहाँ देख सकते हैं 3 एम्पियर और 24 वोल्ट का चार्जर है। ठीक है दोस्तों, ये भी मिल जाएगा, और इसको खोल करके पहले दिखा देते हैं, उसके बाद इस, इसके प्राइस के बारे में बताएंगे। देख सकते हैं चार्जर 3 एम्पियर और 24 वोल्ट। तो दोस्तों ये 3 एम्पियर का चार्जर है 24 वोल्ट में। इसका प्राइस पड़ेगा आपको बारह सौ रुपया। इसका प्राइस बारह सौ रुपया है, और इससे आप Lithium आयन और lead acid दोनों चार्ज कर सकते हैं। इसको किनारे रखते हैं, फिर अगला चार्जर दिखाते हैं। ये देख सकते हैं 4 एम्पियर 24 वोल्ट में है, 4 एम्पियर का चार्जर है 24 वोल्ट में। इसको भी खोल के दिखाते हैं।
इस तरह देख सकते हैं, चार एम्पियर चौबीस वोल्ट और ये सत्तर नंबर के चार्जर है, इसमें सत्तर नंबर कहा जाता है। यह आपको तेरह सौ रुपया में मिल जाएगा चौबीस वोल्ट में और बहुत अच्छा क्वालिटी में है, फाइबर बॉडी में है। इसको किनारे रखते हैं। अब चलते हैं, देख सकते हैं ये 48 वोल्ट में है, सत्तर सत्तर नंबर लिखा है, सत्तर एच मतलब सत्तर एम्पियर में ना समझे, ये सत्तर एच है, चार एम्पियर का है। इसको भी खोल के दिखा देते हैं। इस तरह से देख सकते हैं, ये सत्तर एम्पियर लिखा हुआ है, ये सत्तर नंबर कहा जाता है बंगाल में, और 48 वोल्ट का ये चार्जर है। ये भी चार एम्पियर का चार्जर है, आप 48 वोल्ट के कोई भी बैटरी को इससे चार्ज कर सकते हैं। इसका भी इसका भी दाम आपको तेरह सौ रुपया पड़ेगा। तेरह सौ रुपया में ये 48 वोल्ट का चार्जर आपको मिल जाएगा। अब देखिए ये आपको छः एम्पियर का चार्जर हो गया। छः एम्पियर मतलब सौ नंबर कहा जाता है। चलिए इसको भी खोल के दिखाते हैं। छः एम्पियर 48 वोल्ट, सौ एच लिखा है, हंड्रेड एच। तो ये सिक्स एम्पियर का चार्जर है। इससे आप Lithium आयन और lead acid, lithium phosphate भी इसके, इससे चार्ज हो जाएगा। तो आप इसको किसी भी यूज़ के लिए ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और इसका प्राइस पड़ेगा दोस्तों छः एम्पियर का चार्जर है, इसका प्राइस पड़ेगा उन्नीस सौ रुपया। देख सकते हैं इस तरह का है और इसका तारे काफ़ी लंबा होता है। इसको किनारे करते हैं, आगे दिखाते हैं। दोस्तों ये पाँच एम्पियर का चार्जर है, पाँच एम्पियर का है, इसको निकालते हैं। देखिए दोस्तों 48 वोल्ट, पाँच एम्पियर और पंचानवे एस, नाइन्टी फाइव एच लिखा हुआ है, 95 नंबर समझ लीजिए। ये आपको अट्ठारह सौ रुपये में मिल जाएगा, पाँच एम्पियर का है, इस तरह का है।
अब दूसरा दिखाते हैं आप लोगों को। ये दोस्तों सात एम्पियर का चार्जर है 120 नंबर। ये दूसरे कलर में आएगा। इसका वायर सेम इंडियन स्टाइल का ही है, देख सकते हैं ये। और इसमें लाइट इंडिकेशन आपको मिल जाएगा, हर चार्जर में लाइट इंडिकेशन मिल जाएगा आपको। और ये देख सकते हैं इसमें भी मेंशन है सेवन एम्पियर 48 वोल्ट और 120 एच 120 एच लिखा हुआ है। तो ये आपको मिल जाएगा बाईस सौ रुपया का, ये आपको बाईस सौ रुपया का मिल जाएगा। तो चलिए इसको भी किनारे रखते हैं और आगे दिखाते हैं दूसरा चार्जर को। अब ये देख सकते हैं एट एम्पियर का चार्जर है, 140 एच लिखा हुआ है, मतलब 140 नंबर है। और इसको निकाल के दिखाते हैं। इसका डिजाइन खूबसूरत डिजाइन बनाया है, ये देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये इस तरह से इस साइड में देख सकते हैं एट एम्पियर 48 वोल्ट और 140 एच मतलब 140 नंबर का है। ठीक है दोस्तों, इसका डिजाइन इस तरह का है, कूलिंग फैन लगा हुआ है और बैटरी यहाँ देख सकते हैं ये चार्जिंग इंडिकेशन भी इसमें मिल जाता है। तो ये आपको मिल जाएगा, ये चार्जर आपको मिल जाएगा चौबीस सौ रुपया का, चौबीस सौ रुपया का ये चार्जर मिल जाएगा आपको। आप लोगों को, जिन लोगों को जल्दी जल्दी बैटरी को चार्ज करना है, फास्ट चार्ज करना है, तो ये चार्जर ले सकते हैं। तो आगे चलते हैं, दूसरा दिखाते हैं। अब मेटल का, मेटल बॉडी का चार्जर दिखाते हैं। इस तरह का देख सकते हैं, एफ I R brand का ही है। इसको खोल के दिखाते हैं, पहले इस साइड दिखा देते हैं, इस तरह का है। काफ़ी ये हैवी चार्जर है।
कितना भी हैवी बैटरी आपका, आपके पास है, वो चार्ज हो जाएगा। ये एट एम्पियर का है और ये मेटल बॉडी का है और हैवी लोडर चार्जर है ये, देख सकते हैं कूलिंग फ़ैन। और यहाँ देखिए इस तरह के बैटरी चार्जिंग इंडिकेशन भी यहाँ दिया हुआ है और इसका वज़न भी काफ़ी ज़्यादा है और मेटल बॉडी में है, देख सकते हैं एट एम्पियर में है, ठीक है। और ये मिल जाएगा आपको बत्तीस सौ रुपया का, ये मिल जाएगा। ये बत्तीस सौ रुपया का है, इसको किनारे करते हैं। और इसी में का एक सिक्स एम्पियर का भी है, वो भी आप लोगों को दिखा देते हैं। दोस्तों ये देख सकते हैं मेटल बॉडी में सिक्स एम्पियर में है, 48 वोल्ट सिक्स एम्पियर 360 वाट लिखा हुआ है। ये भी मेटल बॉडी है, सेम डिजाइन का है, इस तरह के कूलिंग फैन और इस तरह के चार्जिंग इंडिकेटर के साथ है, देख सकते हैं। लेकिन ये सिक्स एम्पियर का है, ये आपको मिल जाएगा तीन हज़ार रुपया का। ठीक है दोस्तों, आने वाले में आपको छोटा छोटा आइटम जो ख़राब हो जाता है उसके बाद मिलना मुश्किल हो जाता है, वो सारे चीज़ें दिखाएंगे। जैसे कि टू फिफ्टी वाट का कंट्रोलर हुआ, हेडलाइट ख़राब हो जाता है तो हेडलाइट मिल जाएगा। उसके बाद चेन स्प्रॉकेट गियर जो बहुत से लोगों को ख़राब हो जाता है वो कहीं नहीं मिल पाता है, तो गाड़ी बेकार हो जाती है। तो इस तरह से छोटे छोटे आइटम के लिए कल वीडियो लाएंगे। चलिए एक कंट्रोलर भी इसके साथ दिखा देते हैं, एफ I R brand का ही एक काफ़ी काफ़ी अच्छा कंट्रोलर है, हैवी कंट्रोलर है ये, और ये 750 वाट में है। आप लोगों को दिखा देते हैं, देख सकते हैं 28 एम्पियर और 750 वाट 48 वोल्ट में है। ठीक है दोस्तों, ये भी लोडर के लिए है, 750 वाट का कोई भी किट में ये आ, सेट हो जाता है और ये मात्र दो हज़ार रुपया का है।
आप आप किसी को भी अगर कंट्रोलर इस तरह के ख़राब हो गया है तो नॉर्मल कंट्रोलर के जगह आप इसको लगा सकते हैं। 750 वाट का मोटर किट अगर आपके पास है, उसमें का कंट्रोलर अगर आपका ख़राब हो गया है तो ये मात्र दो हज़ार रुपया का है। हैवी कंट्रोलर है, वायरिंग देख सकते हैं इस तरह का है। तो ये आप लोग मेरे से मंगा सकते हैं। एफ़ I R brand काफ़ी अच्छा ब्रांड होता है। तो आ, किसी भी सामान की ज़रूरत हो तो एक बार ज़रूर इंक्वायरी कर लीजिएगा। व्हाट्सअप में आके इंक्वायरी कर लीजिएगा। जो सामान रहेगा उसके बारे में बताया जाएगा कि हाँ अवेलेबल है, आप प्राइस के साथ इसको जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए, वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, सारी जानकारी कोशिश की है आप लोगों को देने के लिए और यही समाप्त कर रहे हैं वीडियो। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप लोगों को थैंक यू.